अजमेर शरीफ भोजशाला जैसे तमाम ऐसे सिविल मुकदमे जो इस पूरे मामले को लेकर देश भर में दाखिल किए जा रहे हैं, उन तमाम सिविल मुकदमों पर तत्काल रोक लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई। और ये कहा गया कि जिस तरह से देश में इस समय माहौल है, अगर सिविल कोर्ट में इन तमाम दावों पर तत्काल रोक नहीं लगाई गई तो देश का माहौल बिगड़ सकता है, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट इस पूरे मामले में इंटरवीन करे। ये पूरा जो मुकदमा है वो सुप्रीम कोर्ट लाने वाले जो एडवोकेट हैं नरेंद्र मिश्रा, हम इनसे पूछते हैं कि क्या कारण रहा जिसकी वजह से ये याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई और अपनी याचिका में इन्होंने सुप्रीम कोर्ट से क्या कुछ मांग किया गया है। नरेंद्र जी, क्या वजह रही जो इस पूरी याचिका को आपने दाखिल की और आपकी याचिका में मांग क्या है?
पहले पॉइंट का आपके प्रश्न का जवाब यह है कि भारत देश में जितने छोटे बड़े मस्जिद है उनकी संख्या लगभग तीस हज़ार के आसपास, सॉरी तीस लाख के आसपास में है। अब इसको मिलाकर के इंडिया एक लार्जेस्ट वर्ल्ड की कंट्री है जहां वर्ल्ड की टॉप पॉपुलेशन है। आप लोग जानते हैं नियर बाय 143 मिलियंस के आसपास। इन सारी चीज़ों को यदि मैं देख लूँ तो भारत देश में मुझे लगता है कि हर एक दो गाँवों के बीच में मंदिर, मस्जिद और दरगाह की ज़रूर बातें आएंगी। और यदि ये होगी तो वर्शिप एक्ट जो कि भारत देश में 15 अगस्त को उन्नीस सौ सैंतालीस को जब सारे पार्लियामेंट में इन सारी चीज़ों को रोक लगाया गया, तो फिर बाबरी मस्जिद और इसका मुद्दा आया राम मंदिर का, जो कि 1991 में तत्कालीन प्रधानमंत्री समय के नरसिम्हा राव थे और उन्होंने चीफ जस्टिस के साथ में पिटीशन में जो भी चीज़ें थी उन्होंने इस चीज़ को भी प्रेयर किया कि सारी चीज़ों पर रोक लगनी चाहिए। लिहाजा सिर्फ और इतना था कि बाबरी मंदिर और मस्जिद का उस समय पर इतना बड़े लेवल पर विवाद था कि पूरे भारत देश में जैसे आग फैल जाए। मुझे लगता है कि उस आग की चपेट भारत देश में आज फिर से सुलगना शुरू हो गई जब इलाहाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस ने उन्होंने हाई कोर्ट के जो ज्ञानवापी वाला प्रकरण था उसमें सर्वे के लिए परमिशन दे दिया। जैसे ही परमिशन हुए तो उसके बाद ट्रायल कोर्ट में, सिविल कोर्ट में सारे जितने भी लोअर कोर्ट के जजेस थे, सारे जजेस के पास में इस तरह के एक तरह से मान सकते हैं कि बाढ़ आ गई। जहाँ भी देखो वहाँ पर छोटे दरगाह है, तो कहीं देखें तो मस्जिद है, तो कहीं ताजमहल का मुद्दा है, तो कहीं देखें अजमेर शरीफ का है, तो इसके साथ में कहीं संभल देखेंगे तो कहीं भोज देखेंगे मध्य प्रदेश का, तो इसी के साथ में कहीं गुजरात में देखेंगे। इस तरह से पूरा भारत देश में एक बड़ा तेजी से जल रहा है। मुझे लगता है कि ये खुदाई से मिलने वाला क्या है ये मैं नहीं जानता, पर यह ज़रूर जानता हूँ कि दो तीन पिक्टोग्राफ के आधार पर यह निर्णय कर देना कि वहाँ का सर्वे कराओ, वो लगता है कि हर जगह का सर्वे होना अब स्टार्ट हो जाएगा। हम जल्दी ही पूरा पाषाण युग तक भी पहुंच जाएंगे। ये हमारी प्रेयर में दुनिया कहाँ से कहाँ पहुंच गई, दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई, कहाँ से कहाँ। आज देखिए चाइना हमारे सामने खड़ा है, पूरा देश की शक्तियों को देख सकते हैं। हम भारत देश के लोग इस धर्म और संप्रदाय में सारी चीज़ों में और उसको पेचीदा बनाते हुए और सांप्रदायिक माहौल को बिगड़ते हुए, जिसके लिए न तो पुलिस प्रशासन कंट्रोल कर पाएगी, न ही भारत देश का प्रशासनिक व्यवस्था भी कम पड़ेगी। मुझे लगता है आने वाले समय काफ़ी गंभीर था, इसलिए मैं ऑनरेबल चीफ जस्टिस से रिक्वेस्ट किया कि लॉर्डशिप अब इस देश को संभालिए, नहीं तो नेता और इसके साथ में जो ट्रायल कोर्ट की प्रोसीडिंग है, जिनको यह नहीं पता है कि इस देश का भविष्य कहाँ जा रहा है और कहाँ लेके जाएंगे, तो उन सब पर स्टे लगाया जाए। अर्थात जितने भी सिविल नोटिस किए गए हैं, कमिश्नरों के माध्यम से सर्वे कराने के लिए आदेश दिए गए, सारे के सारे पर रोक लगाया जाए। और साथ ही साथ में अभी तत्कालिक रूप से जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के बेंच का जो वहाँ पर ऑर्डर हुआ था, जो उसका ऑर्डर नंबर है आप ज्ञानवापी वाले केस में, उसको भी तत्काल रोक लगाया जाए। पर हमारी इंटरिम प्रेयर यह है कि तब तक के लिए, जब तक हमारी रिट पिटीशन पूरी डिसाइड ना हो जाए, तब तक के लिए सारे मामलों में स्टे फर्दर तुरंत ही इमीडिएट लगा दिया जाए। पहला पॉइंट मेरे प्रेयर का। दूसरा, 1991 का जो एक्ट है वर्शिप, जो आप लोग जानते हैं, तो वर्शिप जो प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट है, उसकी पूरी तरीके से अनुपालन होना चाहिए। इसके लिए भी तत्काल गाइडलाइन नीचे की जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है, कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की चाहे हाई कोर्ट हो या फिर ट्रायल कोर्ट हो, उनको भी डायरेक्शंस देने की आवश्यकता है। और इसके साथ में जो भी स्टेट्स हैं और इस तरह के जो बहुत सारे संगठन इस तरह की चीज़ों को चलाते हैं, उन पर भी कहीं ना कहीं रोक लगनी चाहिए और अंकुश लगना चाहिए। ये हमारी प्रेयर का पार्ट है।
मतलब ये कुल मिला के अंकुश इसलिए लगे कि भारत में सद्भावना रहे, शांति रहे और सर्वे जो प्रक्रिया को लेकर याचिकाएं दाखिल हैं उस पर तत्काल रोक लगाई जाए।
करेक्ट। देखिए, धर्म के बारे में सिर्फ एक सवाल मेरा है, एक ही जवाब है। दुनिया में एक मार्क्स पैदा हुआ था, क्योंकि मेरे आईएएस का सब्जेक्ट है, मैं आपसे इतना बोलना चाहता हूँ। उसने बोला था धर्म एक ऐसा नशा है जो पूरे के पूरी सदियां बर्बाद कर देता है। मुझे लगता है कि भारत देश में रूपरेखा और चित्र और उसका मुझे जो दृश्य दिख रहा है, आपको भी दिख रहा है, आप भी बड़े पत्रकार हैं, पूरे देश के लोग देख रहे हैं, पर कुछ लोगों ने इतना देश में इस तरह से चीज़ों को फैला दिया है कि पूरे देश में सौहार्द कहीं दिखता ही नजर नहीं आ रहा है, इसलिए मुझे करना पड़ा। Thank you.
तो फिलहाल ये पूरी जो याचिका है वो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दी गई है। इस पूरे मामले पर जल्द सुनवाई की मांग भी सुप्रीम कोर्ट से की जाएगी, लेकिन सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला लेता है ये आने वाला समय बताएगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जब तक इस पूरे मामले में इनकी याचिका पर आखिरी फैसला नहीं आ जाता, तब तक देश भर में मस्जिद या फिर मंदिर के दावे को लेकर जितनी भी सूट्स दाखिल किए गए हैं उस पर तत्काल रोक लगाई जाए। अब देखना बेहद अहम होगा इस याचिका पर जब सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करता है तो क्या कुछ अहम आदेश जारी करता है, लेकिन इस याचिका पर सीधे तौर पर शांति और सद्भावना को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई गई है। वीडियो जर्नलिस्ट विपिन कुमार के साथ Sushil Pandey, News Nation, Delhi.
News Nation अब WhatsApp पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए News Nation के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।